ये प्रक्रिया जो हमने अब शुरू की है, जिसे हम शिवांग कह रहे हैं, अंग मतलब हिस्सा, यानि शिव का एक हिस्सा, आप उनका एक हिस्सा हैं, तो स्रिष्टी करता का एक हिस्सा होना, ये रूपांतरन की यात्रा, स्रिष्टी का एक हिस्सा होने से लेकर, स्रिष्टी करता का एक हिस्सा होने तक की है, ये ऐसी चीज है, जो हम सभी में समाई हुई है, ना सिर्फ इनसानों का, बलकि हमारे आसपास जीवन के हर रूप का भी वही स्त्रोथ है, लेकिन हमारे पास जो सबसे बड़ा अफसर है, या जो सबसे बड़ी चुनाती है, हमारे जीवन में जो सबसे बड़ी संभावना है, वो ये है कि हमारे अंदर उसका अनुभव करने की शमता है। हम उसे एक चेतन प्रक्रिया में बदल सकते हैं। कोई भी दूसरा जीव ये नहीं कर सकता। कोई भी अन्य प्राणी हालांकि वो भी उसी से बने हैं। लेकिन वो कभी ये नहीं जान सकते कि वो उससे बने हैं। लेकिन अगर आप अपने दिल में भक्ती की अगनी प्रजवलित कर लें, तो आप यहां धर्ती के एक टुकड़े की तरह नहीं जीएंगे, बलकि आप यहां शिव के एक अंग या हिस्से के रूप में जीएंगे। तो मैं चाहता हूँ कि एक भक्त के रूप में आप अपने आसपास की हर चीज के प्रती एक नए स्थर की समवेदन शीलता पैदा करें। मैं चाहता हूँ कि आप इस नए स्थर की समवेदन शीलता की संस्कृती लाएं। और भक्ती सबसे खूबसूरत और आकर्शक चीज बन जानी चाहिए। यह हमेशा से रही है। इंसान का दिल इसी चीज की इच्छा रखता है, ये बिना किसी वज़े से प्रजवलित रहना चाहता है, अगर ये बिना किसी वज़े से प्रजवलित नहीं है, तो आप इसे हॉर्मोन्स की मदद से प्रजवलित करेंगे, अगर भक्ती नहीं है, तो आप किसी से लगाव रख पूरा संतुलन जब आप एक भक्त होते हैं तो आप संपूर्ण संतुलन में होते हैं क्यूंकि भक्ति आप में वो आयाम पैदा करती है ये एक चरम प्रक्रिया लगती है भक्ति या भक्त एक चरम पंथी है जो किसी के खिलाफ नहीं है हमें ऐसे लोगों की जरूरत है फिलहाल हम ऐसे चरमपंथी तैयार कर रहे हैं जो हमेशा किसी के खिलाफ होते हैं मैं चाहता हूँ कि आप बस कलपना करें उग्रवादियों जैसे लोग जो इस धर्ती पर तबाही मचा रहे हैं लेकिन उनमें एक आयाम है जो बहुत मूलेवान है वो ये है कि वो उस चीज के लिए मरने के लिए तैयार हैं जिसे वो कीमती मानते हैं ये एक माहान गुण है लेकिन वो किसी के खिलाफ हैं ये ही एक मात्र समस्या है मान लीजिये उनका कोई दुश्मन नहीं होता मान लीजिये आपका कोई दुश्मन ना हो और आप में दुश्मन बनाने की शम्ता भी ना हो, पर आप चरमपन्ती हो, तो आप एक शांधार तीवर इंसान होंगे है न? एक बहुत ही तीवर और शांधार जीवन होंगे आप. अगर आप बस इतना करें, कि अपने अंदर कोई दुश्मन न बनाए. अगर आप कोई दुश्मन नहीं बनाते, और आप एक चरमपन्ती हैं, तो ये जीने का जबरदस्त तरीका है, क्योंकि आप एक तीवर जीवन जीएंगे. पूरी तरह सितीवर, जब आप किसी चीज के खिलाफ नहीं होते और किसी चीज के साथ भी नहीं होते, बस एक चरमपन्ती, तो आप जीवन के जबरदस्त अंश होंगे.